दोस्तो बॉलीवूड इंडस्ट्री के डिस्को डांसर कहे जाने वाले प्लिजेंडरी सिंगर और संगित कार बपी लहरी ने सोलर फरवरी के दिन दुनिया को अलविता कह दिया जिनके जाने से जहां हर किसी की आँखे नम है तो वही इनके जाने के बात अब हर कोई बॉलिवूड और म्यूजिक को दिये इनके योगदान को भी याद कर रहा है जी हां इन्होंने अपने समय में एक सी बढ़ कर एक हिट सौंग दिये जिसकी वज़े से इन्हें बॉलिवूड की हिट मसीन तक कहा जाता जिसकी वज़े से ही इनके निधत से बॉलिवूड इंडस्ट्री में सोग की लहर दौर पड़ी है इंडस्ट्री से जुरे धेरो सिता इनके घर पहुच रहे हैं और इनके अंतिन दर्शन कर रहे हैं तो कौन से हैं वो सितारे आईए जानते हैं इस वीडियो के जरिये इस लिस्ट में सबसे पहला नाम सुमार है अभिनेत्री काजुल का आपको बता दे काजुल का पूरा पड़िवार बॉलिवूड इंडस्ट्री से नाता रखता है जिसकी वज़े से बप्पी लहरी ने उनके पड़िवार के किसी ना किसी सदस्य के साथ काम कर रखा है और इसलिए उनके साथ इनके पड़िवार के हर एक सदस्य के काफी अच्छे रिष्टे रहे थे तो वहीं दूसरी तरफ क्योंकि ये दोनों ही बंगाली हैं इसी वज़े से इन दोनों परिवार के बीच का रिस्ता और भी ज़्यादा करीवी था जिसकी वज़े से ही जब काजुल को इनके निधन की खबर मिली तो वो अपनी मा तनुजा के साथ उनके आखरी धर्शन करने पहुँच गई इस लिस्ट में एक नाम बॉलिवूड इंडस्ट्री की सबसे टैलेंटेड सिंगर अलका यागनिक का भी है आपको बता दे अलका यागनिक ने जहां बपिदा के धेरो गाने में अपनी अवास दी है तो वहीं दूसरी तरफ इन दोनों के बीच में काफी अच्छा बॉन्ड भी रहा था जिसकी वज़े से इन्हीं वी जब इनके निधन की खबर मिली तो इन्हें इस चीज का बेहती दुख हुआ और इसलिए ये भी उनके पार्थिर सरीर के आखरी दर्शन करने के लिए पहुची बपी लेरी के आखरी दर्शन करने के लिए जो सितारे पहुचे उनमें आखरी नाम सुमार है सब्रानी मुखर जी का जी हाँ जैसे कि आप सभी जानते हैं ये भी काजुल के परिवार से हैं हाला कि ये फिल्मों से खास कमाल नहीं कर पाई जिसकी वज़े से ये लाइम लाइट में जादा तो नहीं रहती पर आपको बता दे जब इन्हें बपी दा के निधन की खबर मिली तो ये भी खुद को उनके अंतिम दर्शन करने से रोक ना पाई और इसलिए इन्हें भी नम आखे लिए उनके अंतिम दर्शन में कैप्चर किया गया तो दोस्तो बपी लहरी के निधन पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए साथ ही बॉलीवूर्ड से जुरी ऐसी ही और लेटिस्ट खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले